हेलो दोस्तों गुड़ मॉनिंग कैसे हो आसा करता हूँ ठीक होंगे अब एक बार फिर से मेरे पिंकुस ब्लॉग में आप सबका स्वागत है और इस वीडियो में आज मैं दिखाने वाला हूँ आपको वैसे में रहता हूँ सेक्टर 23 में तो किसी भाई ने मुझसे पूछा रेंट में अगर रूम लेना है वहां पे मेडीकल और मार्केट सबी सुइधा किस शेक्टर में हैं तो चली हम आज के वीडियो में आपको दिखाते हैं तो बने रही हमारे वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजए और चैनल में नहे हैं तो सब्स्क् फिलाल तो मैं सेक्टर 23 में रहता हूं तो सेक्टर 23 में अभी एद चाहिते हैं ये सेक्टर 23 का वीडियो है. मैं मुछा ने के जाता हूं 32 ग्री लिप आए फिरेशन के पास मेरा काम का माकरता हूं अब tentang 42 ग्री-डरी-स्टेशन को जाने के लिए मुझे चल के पंद्रा भीस मिनिट लगता है तो मैं कि उने थोड़ा सा इस्कीं कर दिया तो वारीश की वज़े से तो मैं आपको बताना चाहूंगा जा मैं चल के जाता हूं, वहां से करीब 10-15 मिनट लगता है, वहां तक चल के जाने के लिए, बामन डूंगरी स्टेशन के लिए, बामन डूंगरी सेक्टर 19 दोनों एक ही है, तो सेक्टर 19 में आपको सारी स्विजाय मिलेगी, मेडिकल, स्टोर, मार्केट, और स्टेशन, बस स्ट स्टोर 19 में रहते हैं, तो आपको आपको दिखाऊंगा वहां पर जाके, तो गाइस, बारिज बहुत जोर से हो रहा है, और तो दोस्तों, आज मैं आज आपको दिखाने, बताने वाला था, कि कि स्टर में सारी स्विजाय हैं, जैसे मार्केट, मेडिकल स्टोर, और बस स्ट रेलवे स्टेशन का स्विधा, जो है, यदि उल्वे में आते हैं तो, किसी भाई ने मेरे से पूछा था, कौन से से शेक्टर में सारी स्टीज की स्विधाय हैं, मार्केट, रेलवे स्टेशन, बस स्टोर डुप का, तो उन सारे भाईओ को बताना चाहूँगा, जो उल्व चीजों से जूड़ी हुई सारे चीजों का आप लुप्त उठा सकते हैं, तो मैं यह नहीं बताऊंगा कि कौन से सेक्टर अच्छा है, मैं आपको यही बताना चाहूंगा, क्योंकि अगर रेलवे इस्टेशन, बस इस्टोप के बारे में बात करेंगे, तो आप खारकोपर मे मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं इधर उलुवे में रहता हूं, सेक्टर नाइंटीन, तो सबसे बेस्ट आपको होगा सेक्टर नाइंटीन. देख रहे हैं, जो मेरे पीछे साइड है, यह सब आपको फल फूरूट मेडिकल स्टोर और होस्पिटल का सुईधा है, यहाँ पे, और यहाँ पे देख रहे हैं, आगे जाके दिखाऊंगा आपको, यहाँ पे आपको बसी स्टोप का सुईधा मिलेगा, और इसके ठीक स्टेशन है जिसको बामन डोंगरी के नाम से जाना जाता है तो गाइस यह है बामन डोंगरी और यह सामने जो देख रहे हैं बस खड़ा हुआ है यह मेरी चोटी सी जानकारी आपको कैसा लगा बताईगा जरूर अगर जानकारी अच्छा लगा होगा तो दिल से इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सो गाइस यह है बामन डोंगरी स्टेशन जहां से मैं आपको आपके सुधा के बारे में दिखा रह करेगा तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में और यह मेरी चोटी सी जानकारी आपको कैसा लगा बताएगे जरूर अभी तक के लिए बाए बाए